दोस्तों Women's Asia cup 2022 के ग्रुप स्टेज के मैचेस खत्म हो चुके हैं और चार टीमें सेमीफाइनल में पहुंच चुकी हैं। तो वहीं बांग्लादेश वुमेन्स समेत तीन टीमें हैं जो सेमीफाइनल से बाहर हो गई हैं। तो ऐसे में कौन कौन सी वो चार टीमें हैं जो सेमीफाइनल में पहुंची हैं, कौन सी वो तीन टीमें हैं जो सेमीफाइनल से बाहर हो गई हैं, मैं इस वीडियो में आपको आगे बताने वाला हूँ। वहीं किन किन टीमों के बीच सेमीफाइनल वन सेमीफाइनल टू मुकाबला खेला जाएगा ये भी आपको बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम Telegram पे फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं उन तीन टीमों की जो सेमीफाइनल से बाहर हो गई है। तो पहली जो टीम है मलेशिया वुमेन। मलेशिया वुमेन छह मैचों में से एक भी मैच में जीत नहीं पाई। इस टीम के पास जीरो अंक और Points Table में ये टीम सातवें नंबर पर फिनिश की है। वो इस टीम का नेट रन रेट भी बेहद खराब है और ये टीम सेमीफाइनल से बाहर हो चुकी है। वहीं दूसरी जो टीम है यूएई वुमेन। यूएई वुमेन ने छह मैच खेली है, छह मैचों में से मात्र एक मैच में जीती है, जबकि चार मैच में इस टीम को हार मिली है। तो वहीं एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं आया। तीन अंक इस टीम के पास है और ये टीम Points Table में छठे नंबर पर फिनिश की है और सेमीफाइनल की रेस से पूरी तरह से बाहर हो गई है। तो तीसरी जो टीम है Bangladesh women. Women's asia cup के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि बांग्लादेश वुमेन सेमीफाइनल में नहीं पहुंची है। इस टीम ने छह मैचों में से दो मैच में जीती है, तीन मैच में हारी है, एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं आया। पांच अंक इस टीम के पास और ये टीम Points Table में पांचवें नंबर पर फिनिश की है। वहीं अब बात करते हैं उन टीमों की जो सेमीफाइनल में पहुंच चुकी हैं। तो इनमें से पहली जो टीम है इंडिया वुमेन। इंडिया वुमेन ने छह मैचों में से पांच मैच में जीत दर्ज की है, जबकि एक मैच में हार मिली है। तो इस टीम के पास दस अंक और ये टीम Points Table में पहले नंबर पर फिनिश की है और ये टीम ऑफिशियली सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है। तो इस टीम का नेट रन रेट सभी टीमों से भी काफी ज्यादा बेहतर है। दूसरी जो टीम है सेमीफाइनल में पहुंची है पाकिस्तान वुमेन। पाकिस्तान वुमेन ने छह मैचों में से पांच मैच में जीती है, एक मैच में हार मिली है। टोटल दस अंक है इस टीम के पास और ये टीम सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है और Points Table में दूसरे नंबर पर फिनिश की है। नेट रन रेट की बात करें तो इंडिया वुमेन से थोड़ा सा खराब है, प्लस वन पॉइंट एट जीरो six इस टीम का नेट रन रेट है। वहीं तीसरी जो टीम है श्रीलंका वुमेन। श्रीलंका वुमेन ने छह मैचों में से चार मैच में जीती है, जबकि दो मैच में हारी है। आठ अंक इस टीम के पास भी और ये टीम भी सेमीफाइनल में जगह पक्की कर ली है और Points Table में तीसरे नंबर पर फिनिश की है। नेट रन रेट की बात करें तो plus zero point six zero two इस टीम का नेट रन रेट है। वहीं चौथी जो टीम है सेमीफाइनल में पहुंचने वाली थाईलैंड वुमेन।
थाईलैंड वुमेन ने छह मैचों में से तीन मैच में जीती है, तीन मैच में हारी है, छह अंक इस टीम के पास है। ये टीम Points Table में चौथे नंबर पर फिनिश की है। नेट रन रेट भी इस टीम का माइनस में है, माइनस जीरो पॉइंट नाइन फोर nine इस टीम का नेट रन रेट है। तो ये चार टीमें हैं जो Semifinal में पहुंची। बात करें Semifinal मैचों की तो पहला सेमीफइनल इंडिया बनाम थाईलैंड वुमेन्स के बीच 13 अक्टूबर सुबह साढ़े सात बजे खेला जाएगा। तो ये दूसरा सेमीफइनल पाकिस्तान बनाम श्रीलंका वुमेन्स के बीच रहने वाला है और ये मैच 13 अक्टूबर दोपहर एक बजे से स्टार्ट होगा भारतीय समय अनुसार। तो दोस्तों आपको क्या लगता है फाइनल मुकाबले में कौन सी दो टीमें पहुंचेंगी, इंडिया पाकिस्तान या फिर इंडिया श्रीलंका? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.